गुड मॉर्निंग हिमाचल सुभा की ताजा खबरों पर नजर डालेंगे इस बुलेटिन में सबसे पहले हेडलाइन्स इस न्यूज बुलेटिन इस ब्राट वाई बर्मा ज्वेलर सोलन दे बिगेस्ट ज्वेलरी शोरूम अफ हिमाचल परदेश हाथों में मुख्यमंत्री प्यंका गांधी के पोस्टर लेकर धर्मशाला पहुंचे कॉंग्रेस कारे करता कैसे होगा इस विभाग में काम अस्ति फिसदी स्टाफ ही नहीं खेत खली हानू से 36 से भी अधिक जड़ी बूटिया जुटा कर मनाया यहां महोत सब और अब खबरें विस्तार से प्रदेश कॉंग्रेस सरकार के विवस्था परिवर्तन का एक साल कारेकरम के लिए धर्मशाला की सरकों पर कॉंग्रेस कारेकरताओं का जमावडा लग गया है धर्मशाला के एतिहासिक पुलिस मैदान में होने जा रही इस रैली में प्रदेश के विभिन जिलों से पार्टी नेता वकारेकरता धर्मशाला पहुच चुके हैं प्रदेश के दूरदराज के क्षेत्रों से पार्टी नेता वकारेकरता बीती रात ही धर्मशाला पहुच गए थे वही कांगडा, हमीरपुर, ओना और चंबा जैसे जिलों से लोग इस कारेकरम का हिस्सा बनने के लिए धर्मशाला पहुच रहे हैं परदेश के विभिन जिलों से धर्मशाला पहुच रहे कांगरेस कारेकरताओं में सालाना समारहु को लेकर खूब जोश दिख रहा है हाथों में मुख्यमत्री सहित कांगरेस के रास्ट्री अध्यक्ष मलिकारजुन खडगे राहुल प्र्यंका वा सोनिया गांधी जैसे नेताओं के पोस्टर हाथों में लिए धर्मशाला की सडकों पर दिख रहे हैं हमिरपूर से रैली में हिसा लेने पहुँचे युवा कमल जीत का कहना है कि सुखु सरकार का एक साल पूरा होने पर वह धर्मशाला आई हैं सुखु ने आपदा में जिस तरह से प्रदेश को अकेले संभाला है वह बड़ी बात है हिमाचल प्रदेश लोक निर्मार विभाग का यांतरिक विभाग मेकेनिकल स्टाफ की कमी से जूज रहा है इसके चलते वर्तमान में तमाम तरह के विकास कारे को अमली जावा पहनाने में जहां एक और विलंभ हो रहा है वहीं दूसरी और स्टाफ ना होने की सूरत में अधिकारी ठेकेदारों की आगे काम करवाने को मजबूर हो गई है लोक निर्मार विभाग यांतरिक मंडल कुलू के अधिशासी अभियंता इंजिनियर जील ठाकुर का कहना है कि 80 फिसदी स्टाफ मेकेनिकल और मिनिस्ट्रियल स्टाफ का ना होने की सूरत में कामकाज प्रभावित हो रहा है ब्रिज और जूले सहित अन्य भवन निर्मार विकास कारे को अंजाम देने में विलंभ हो रहा है उन्होंने सरकार से मांग की है कि अगर इस वल्ग के पदों को भरा जाए ऐसे में पैसा भी बचेगा समय की भी बचत होगी और बेरोजगार युवाओं को रोजगार भी मिलेगा की पासिक और जगारू तो को भी मनाली में यहाँ बेटनरी का मौंतर मैं है रेड क्रोस की बिल्डिंगς के हमारे कुछ काम चले हुए हैं बल्पनिये जिलाबलासपूर के घुमारवी उपन्डल की ग्राम पंच्चायत तलवाड़ा में दो दीवस्य च्रेयावन प्राश महोत्स वैदय अभिशेक ठाकुर की अध्हकषता में मनाया गया इस अवसर पर ग्राम पंचायत तलवाडा के प्रधान धनीराम वर्मा ने बतोर मुख्या आती थी शिर्कत की डॉक्टर चंदर प्रभा ने विशेश रूप से शिर्कत की कारिक्रम का शुभरम भगवान धनवांतरी के समुख दी प्रजवलन करके किया गया 54 निर्मार उत्सव के बारे में वैदया अभी शेक ठाकुर ने बताया कि प्रदेश में अपने आप में ही यह पहला ऐसा कारिक्रम है जिसमें कि आयरुवेद चिकित्सा को बढ़हवा देने की दृष्टी से 54 निर्मार महोत्सव मनाया गया उन्होंने बताया कि 53 प्राश महोत्सव को बताने के प्रती करीब दो महा पहले से तयारियां आरंभ की गई थी इस त्रियावन प्राश में प्रियोग की जाने वाली 36 प्रकार से भी अधिक जड़ी बूठियां खेत खली हानों से एकत्रित की गई उधर मुख्या तिथी ने कहा कि मौजूदा समय में सभी लोगों को आयरवेद चिकित्सा से स्वास्थय लाब उठाना चाहिए मैं वैद्यव शेक ठाकूर मैं आयुष बिभाग में यहां जिला बिलासपूर के जो हमारा यह स्थानिया पंचायत है ग्राम पंचायत तलवाड़ा के अंतरगत एक आयरवेद स्वस्थय के अंदर ढटो जो है वहां पे मैं सेवारत हूँ और आज इसी पंचायत के अंतरगत यह मेरा घर का परांगन है और आज हमने यहां पे जो है वो चमनप्रास निर्मान का एक महा उत्सब जो है वो रखा है और इसमें लगभग जो है वो डेड़ से दो कोईंटल हमारा लक्षय है टारगेट है कि इतना चमनप्रास जो है वो नैचुरल प्राकृतिक तोरपर अपने हाथों से जो है जो हमारी एक कुशगर की जो हम आपस में सभी लोग जो है वो आईरवेद के जुड़े हैं उसमें मेरे साथ बहुत सारे लोग हैं तो हमने स्वय में कत्रित की है और वो फ्रेस फों में आज हम इस चमनप्रास में ज साथ